Hello friend, popular TV serial Gham Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि रजत के मामा मामी ने भोसले निवास में खाना खाने से किया इनकार तो वहीं सभी ने दिखाई अपनी समझदारी, जिसे देखकर ठक्कर्स हुए Impress और की तारीफ। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ पूरा का पूरा ठक्कर परिवार सभी के घर खाना खाने के लिए आ जाएगा और बैठ भी जाएगा तो वहीं मामी जी और मामा जी सबके सामने हाथ जोड़ के माफ़ी मांगेंगे कि वो लोग यहाँ खाना नहीं खा पाएँगे क्योंकि वो लोग मराठी ही लोग हैं और उनके यहाँ नॉनवेज खाया जाता है, इसलिए वो यहाँ खाना नहीं खा सकते। तो वहीं ईशा उन लोगों को समझाने की कोशिश करेगी कि उसने खाना बड़ी ही सफाई और शुद्धता से बनाया है और पूरा खाना वेजिटेरियन है, लेकिन ठक्कर परिवार कुछ भी सुनने को तैयार नहीं होगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ भाग्यश्री कहते हुए नजर आने वाली है कि कोई बात नहीं, हम जो गिफ्ट्स लाए हैं वो आपको दे देते हैं, पर हमें माफ़ कीजिएगा, हमारे यहाँ लालो विराजमान है और हम लोग नहीं खा पाएंगे आपके यहाँ। तो वही पूरा का पूरा ठक्कर परिवार जा ही रहा होगा कि तभी सभी सबको जाने से रोकेगी और कहते हुए नजर आने वाली है कि एक मिनट रुक जाइए, आप लोग हमारे मेहमान हैं और मेहमान भगवान समान होते हैं और हम अपने मेहमानों को खाली पेट जाने कैसे दे सकते हैं। आप लोगों को हमारे यहाँ के बर्तनों से प्रॉब्लम है ना, तो मेरे पास आपकी प्रॉब्लम का सल्यूशन भी है। मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग बैठ जाइए और मुझे बस दो मिनट दीजिए, जहां पूरा ठक्कर परिवार एक दूसरे को देखकर होगा कंफ्यूज और कह रहा होगा कि आखिर ये लड़की करने क्या वाली है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सभी नीचे कंपाउंड में जाएगी और वहां से ढेर सारे केले के पत्ते ले आएगी और उन्हें साफ कर लेगी, तो वही सभी केले के पत्तों पर सभी के लिए खाना सर्व कर देगी, जहां भाग्यश्री सभी की समझदारी को देखकर एक पल के लिए हैरान हो जाएगी कि वाकई ये लड़की तो कमाल है, कैसे इसने कम समय में अपने दिमाग चलाया और सबको खाना खिलाया और कोई सब प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दी। तो वहीं दोस्तों सभी की समझदारी करेगी ठक्कर परिवार को Impress और जीतेगी वो सबका दिल। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।